हर कोई ये बता रहा है कि पहले पैराग्राफ रीड मत करना, पहले है ना क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना, ठीक है। लेकिन भाई मैं अब आपको बताऊँ ना, जब तक आप पैराग्राफ को डीपली नहीं पढ़ोगे ना तब आपको है ना क्वेश्चन भी समझ में नहीं आएगा। रीडिंग सेक्शन ही एक ऐसा पोर्शन है जिसमें आपको सबसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बेहतर है कुछ ना कुछ लिख के आओ, ना लिखने से। तो टाइम मैनेजमेंट जिस बच्चे ने इसमें कर लिया ना, वो भाई इंग्लिश के एग्जाम में फोड़ने वाला है। Hey everyone, this is Rahul. तो आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं class 10 english के लिए LAST MINUTE TIPS क्या रहने वाली है। दोस्तों जितना पढ़ना था हम अब पढ़ चुके हैं, अब हमारा समय आ चुका है मैदान में उतरने का। आज की वीडियो में पूरा तरीका बताने वाला हूं कि लास्ट मिनट आपको क्या क्या फॉलो करना है और कौन कौन सी जो मिस्टेक है वो आपको एग्जाम हॉल में नहीं करनी है और किस तरह से आपको टाइम मैनेजमेंट करना है। सेक्शन ए पहले करना है, सेक्शन बी पहले करना है या फिर सेक्शन ई पहले करना है, किस तरह से हमें पेपर को अटैम्प्ट करना है, पूरी टिप्स बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लें कि आपको किस तरह से पेपर को अटेम्प्ट करना है। तो जो आपके सेक्शन रहने वाले हैं वो टोटल 3 सेक्शन है एंड जो इसकी जो वेटेज है वो आपकी 20 मार्क्स की रीडिंग सेक्शन आएगा एंड जो आपका 20 मार्क्स है ये आपका राइटिंग एंड ग्रामर वाला सेक्शन आएगा एंड जो 40 मार्क्स है ये वो लिटरेचर वाला सेक्शन आएगा। जो सबसे ज़्यादा वेटेज रख रहा है वो आपको भाई 40 मार्क्स का लिटरेचर वाला सेक्शन रख रहा है। अब देखो मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे अटेम्प्ट करना है आपको। देखो अभी तक आपने मल्टीपल सैम्पल पेपर सोल्व कर लिए होंगे और आपको आइडिया मिल गया होगा कि मेरे को किस पोर्शन में ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो मैं आपको बता दूं भाई, जिस पोर्शन में आपको ज़्यादा टाइम लग रहा है ना वही पोर्शन आप पहले कवर करना, क्योंकि हो सकता है कि अगर आप पहले दूसरा पोर्शन कवर करोगे तो फिर बाद में वो पोर्शन आपका छूट सकता है। जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है इंग्लिश के एग्जाम में, जिस वजह से बच्चों के मार्क्स कटते हैं, वो बट सबसे बड़ा रीज़न है भाई उनका पेपर छूट जाना है। जी हाँ दोस्तों, बच्चों से टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता और उन्हें पता नहीं चलता भाई किस तरह से टाइम मैनेजमेंट करें और लास्ट में उनका पेपर छूट जाता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है। तो सबसे पहले आप देखो जो आपका टोटल टाइम है वो 3 आवर है, लेकिन आपको 3 आवर में पेपर ख़त्म नहीं करना है। आपका जो टारगेट रहना चाहिए वो रहना चाहिए आपका 2 आवर 40 मिनट्स। अब 20 मिनट्स बचे, इसमें आपको क्या करना है मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। तो सेक्शन अटेम्प्ट करने के लिए मैंने आपको बता दिया, जिस पोर्शन में आपको ज़्यादा टाइम लग रहा है वो सबसे पहले आप अटेम्प्ट करना है, उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन अटेम्प्ट करना है एंड उसके बाद फर्दर नेक्स्ट अटेम्प्ट करना। लेकिन अगर आपने सैंपल पेपर नहीं सोल्व करी और आपको समझ में नहीं आ रहा कि कौन सा पहले मैं सेक्शन अटेम्प्ट करूँ, तो फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर मैं मानूँ तो भाई सबसे पहले है ना आप है ना राइटिंग वाला सेक्शन अटैम्प्ट करना। इसके पीछे मैं आपको एक रीज़न बता देता हूँ। जब आप राइटिंग वाला सेक्शन अटैम्प्ट करोगे तो इसमें आपका एक पैराग्राफ आएगा और एक लेटर आएगा। तो ये हमें पता रहता है क्योंकि मोस्टली इन्फॉर्मेशन आपको भाई गिवन होती है क्वेश्चन में, बस उसको है ना अरेंज करके लिखना होता है। तो ये आपका बहुत ही कम टाइम में ख़त्म हो सकता है। पैराग्राफ में आप सिंपल आपको क्लू दे दी जाएंगे और चार्ट बेस्ड पैराग्राफ होगा, डाटा गिवन होगा, तो उसको ही सेंटेंस में पैराग्राफ में अटैच उसको ही सेंटेंस में बनाकर लिखना है आपको, तो ये आपका इजीली फॉर्म हो जाएगा। एंड दूसरा जो आएगा आपका लेटर टू एडिटर रहेगा। लेटर टू एडिटर में आपका फॉर्मेट का एक, एक मिनट भी लगती है फॉर्मेट लिखने को, आपको प्रैक्टिस करके जाओगे तो एक मिनट में फॉर्मेट लिख दोगे, और मेन बॉडी है उसमें से मुश्किल से आपको पाँच मिनट लगने वाली है। तो भाई आपका पैराग्राफ और राइटिंग जो सेक्शन है ना वो आपका लेटर वाला और पैराग्राफ वो मैक्स टू मैक्स आपका फिफ्टीन मिनट में कवर हो जाएगा। एंड ग्रामर है वो भी आपकी मैक्स टू मैक्स फिफ्टीन मिनट में कवर हो जाएगी। तो आपका सेक्शन भी है वो मोस्टली आपका थर्टी मिनट्स ही लेने वाला है। तो भाई ये काफ़ी छोटा सेक्शन है और इस सेक्शन में आपको थर्टी मिनट्स लगने वाले हैं और आप ट्वेंटी मार्क्स ईजिली कवर कर लोगे। तो मैं मेरे अकॉर्डिंग तो भाई मैं आपको सजेस्ट यही करूँगा कि आप ना पहले राइटिंग वाला सेक्शन अटेम्प्ट करना। आपकी प्रेफरेंस अलग है, आपने सैंपल पेपर सोल्व किए होंगे, आपको पता होगा कि आपको किस टॉपिक में ज़्यादा टाइम लग रहा है, कौन सेक्शन आपको पहले अटैम्प्ट करना चाहिए, तो आप उसके अकॉर्डिंग सोल्व करना। लेकिन अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो मेरे अकॉर्डिंग आप सोल्व कर सकते हो जो मैंने आपको बताया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको फॉरवर्ड करना है लिटरेचर वाले पार्ट पे। अब लिटरेचर वाले पार्ट में क्यों कह रहा हूँ, ध्यान सुनो। लिटरेचर वाले पार्ट पे आपको पता है क्वेश्चन क्या है, आई I mean mean, कहने का मतलब है पेपर नहीं पता आपको, क्वेश्चन पता है कि समरी में से आने वाले हैं, चैप्टर की समरी आपने पढ़ रखी है, तो आपको आइडिया जल्दी जल्दी से बना के लिख दोगे। अब बना के कैसे लिखना है भाई, फॉर्मेट अच्छे से लिखना, और उसकी भी बताऊंगा कैसे राइटिंग रखनी है, क्या क्या टॉपिक को फॉलो करना है आपको। तो सुनो ध्यान से, लिटरेचर वाले सेक्शन पे जब आप आओगे तो आपको किस बात का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपका है ना जो एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आएगा उसको अटेम्प्ट करना है आपको। एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन को आप सिंपल डीपली फोकस होकर भाई रीडली करना, केयरफुली रीड करना। इस बार जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो घुमा फिरा के क्वेश्चन आने वाले हैं। हो सकता है आप क्वेश्चन रीड करो और आंसर कुछ और लिख जाओ और फिर बाद में पछताओ कि भैया मैंने क्वेश्चन अच्छे से रीड नहीं करा। तो भाई रीड केयरफुली रीड करना क्वेश्चन को। अब लिटरेचर वाले पार्ट में जो आपके फोर्टी मार्क्स की वेटेज रखना है, इसको है ना मैक्स टू मैक्स है ना वर्ड लिमिट का बहुत ध्यान रखना है। इसमें जो आपकी जो शॉर्ट आंसर है वो थर्टी से फोर्टी वर्ड की लिमिट में होने चाहिए। और इसमें जो आपको सबसे बड़े ध्यान रखना है भाई अंडरलाइन करते जाना। जो हर एक क्वेश्चन में एक ऐसा वर्ड होते हैं जिनको आपको अंडरलाइन करना है। देखो मैं बताऊँ ना, आपका जो थर्टी से फोर्टी वर्ड की जो लिमिट है उनमें से आपको ना नाइन टू टेन वर्ड्स अंडरलाइन करके चलने हैं। एग्जामिनर है ना उसका फोकस ही नहीं जाना चाहिए आपके आंसर पे, उसका फोकस जाना चाहिए आपके कीवर्ड्स पे जो आपने अंडरलाइन करे हैं। और ऐसा अगर आप करोगे तो भाई आपकी ग्रामेटिकल मिस्टेक काफ़ी कम होंगी और जो एग्जामिनर है वो भी आपकी मिस्टेक नहीं छांट पाएगा। तो आप इस अकॉर्डिंग कर सकते हो। और मैंने आपको बता दिया पहले आपको एक्सट्रैक्ट को अटैम्प्ट करना है, उसके बाद आपको शॉर्ट आंसर पे मूव करना है एंड then आप अपने लॉन्ग आंसर पे मूव कर सकते हो। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं, जब आप शॉर्ट आंसर लिख रहे हो तो भाई पॉइंट टू पॉइंट आंसर लिखना, इधर से इधर से उधर घुमाकर मत लिखना। तो अब मूव करते हैं हम अपने रीडिंग सेक्शन पे। तो रीडिंग सेक्शन पे जो आपको सबसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी दोस्तों, रीडिंग सेक्शन ही एक ऐसा पोर्शन है जिसमें आपको सबसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपको नहीं पता रीडिंग सेक्शन क्या आने वाला है। इसमें तो हम मान के चल सकते हैं हमें डाटा गिवन होगा, इसमें हमें पता है हमें चैप्टर में से ही आने वाला है, लेकिन इसका अनसीन पैसेज का हमें कुछ नहीं पता भाई कहाँ से उठा के दे दें। तो इसका जो सबसे बेस्ट तरीका है ना भाई, आपको पहले पैसेज रीड करना है। अब मैं जानता हूँ काफ़ी बच्चे सोच रहे होंगे कि भैया हमने तो काफ़ी से सुना है कि पहले ना क्वेश्चन रीड करो उसके बाद पैसेज रीड करो, लेकिन भाई जब आप क्वेश्चन रीड करते हो ना तो आपको ये पता रहता है भाई मुझे आंसर ढूंढना है।
फिर आप ये नहीं सोच पाते कि भाई नेक्स्ट भी क्वेश्चन पढ़ना है, फिर उन्हें आंसर उसका भी ढूंढना है। तो बेस्ट तरीका यही रहता है कि आप ना पहले पैसेज को रीड करो, जो अनसीन पैसेज आता है उसको रीड करो, उसके बाद आंसर पर जाओ। क्वेश्चन रीड करके जब आपको डायरेक्ट पता चल जाए कि हाँ भाई मैंने इस लाइन में इस का, इस क्वेश्चन का आंसर मिल सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग आप पहले ही फोकस करके अपना देख लोगे और आपका टाइम भी काफ़ी सेव हो जाएगा। इसमें जो आपका मेन चीज़ रहेगी ना भाई, आपको ना डीपली है ना पैसेज को पढ़ना पड़ेगा। अगर आप ऊपर ऊपर से पढ़ लोगे ना तो भाई ऐसा नहीं होने वाला। अगर आपने एनसीईआरटी रीडिंग की प्रैक्टिस करी ना तो भाई आपकी रीडिंग स्किल इंप्रूव हो गई होगी और आप इजीली पैसेज को अटैम्प्ट कर पाओगे। तो अब बात कर लेते हैं आपको ना टाइम कितना कितना डिवाइड करना है। देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था आपका तीन आवर में पेपर खत्म नहीं करना, आपको खत्म करना है टू आवर फोर्टी मिनट्स में। अब टू आवर फोर्टी मिनट्स में कैसे रखना है आपको, जो स्टार्टिंग का पोर्शन रहने वाला है ये काफ़ी टाइम खाने वाला है आपका, तो इसको आपको कम से कम है ना फिफ्टी फाइव मिनट में अटैम्प्ट कर लेना है। अब मैं जानता हूँ कुछ बच्चे होंगे भाई सिक्सटी से सिक्सटी फाइव मिनट ले सकते हैं, लेकिन आपको जो टारगेट रख के चलना है ना, सामने घड़ी लगी हो आप देखते रहना भाई कितना टाइम मुझे लग रहा है। तो जितना भी टारगेट आप अचीव करके चलो ना, पर मान के चलना जब आपका जो माइंडसेट रहना चाहिए जब एग्जाम में लिखने बैठो तो आपका सोच के बैठना कि पहले मुझे सेक्शन बी अटैम्प्ट करना है, उसके बाद सेक्शन सी एंड उसके बाद सेक्शन ए। एंड जो सेक्शन ए में जो आपका टाइम लिमिट रहने वाली ना वो आपको ना 55 मिनट रखना, 55 मिनट से ज़्यादा एक्सपेंड मत करना। तो सेक्शन बी में जो मैंने आपको टाइम बताया इसमें कम से कम टाइम लेना, क्योंकि ये काफ़ी ईजी पोर्शन है और ये आपका जल्दी खत्म होने वाला है। उसके बाद जो आपका फोर्टी मार्क्स की वेटेज रख रहा है लिटरेचर वाला पार्ट, इसमें भाई अच्छे से फोकस होकर टाइम लेना, क्योंकि ये वेटेज भी काफ़ी रख रहा है और सिक्सटी मिनट का आपको इनफ टाइम मिल रहा है। क्योंकि इसमें है ना जो आंसर फ्रेमिंग करोगे ना वो भाई वो अच्छे से करना, और इस बार है ना पॉइंट टू पॉइंट आंसर लिखोगे तभी आपको मार्क्स मिलेंगे, यूँ नहीं कि घुमा फिरा कर कुछ भी अपने मनगढ़ंत कहानी बना रहे हो तो आपको ऐसे मार्क्स नहीं मिलेंगे। इसलिए मैंने इसमें है ना ज़्यादा टाइम रखा है, इसमें 55 मिनट है, इसमें 45 मिनट है, इसमें 60 मिनट है। अब बच गई भाई हमारी 20 मिनट। अब इस 20 मिनट में आपको रखनी है रिवीजन के लिए। अब आपको पेपर को चेक करना है कि भाई मैंने ऐसा कौन सा क्वेश्चन रह गया जो मुझसे अटैम्प्ट नहीं हुआ। देखो हो सकता है आपको ना इसमें ग्रामर वाले पोर्शन में कोई क्वेश्चन आए ना, आप कन्फ्यूजन में हो, तो भाई उस क्वेश्चन को लेकर बैठे मत रहना, आगे मूव कर जाना। उस फिर बाद में जो आपकी 20 मिनट बची है यहाँ पे उसमें आके मूव करना इस वाले क्वेश्चन पर ग्रामर वाले पार्ट में जो क्वेश्चन रह गया था, फिर उसका आंसर आप चेक कर सकते हो एंड उसके बाद आप सोल्व कर सकते हो जो आपका आंसर छूट गया था। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, जो 20 मिनट बचेंगी आपकी उसमें है ना भाई आप हर एक क्वेश्चन के बाद हर एक क्वेश्चन के बाद आपको अंडरलाइन करनी है स्केल से, आपको पेपर को सजाना स्टार्ट कर देना है। जो कीवर्ड्स रह गए थे उनको अंडरलाइन स्टार्ट कर देना, जो आपके जो सेक्शन है उसको बॉक्स में बना देना, ऐसे करके सेक्शन बी बॉक्स में बना देना, सेक्शन सी बॉक्स में बना देना। जितना हो सके ना भाई ट्वेंटी मिनट्स में आपको पेपर को सजाना है, जो एग्जामिनर चेक करे उसे लगे हाँ भाई काफ़ी अट्रैक्टिव पेपर है, क्योंकि भाई एग्जामिनर भी परेशान हो जाता है बच्चों की कॉपी चेक चेक करके। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं गंदी गंदी राइटिंग में लिखने, तो भाई आपको राइटिंग का ध्यान रखना है। स्टार्टिंग के तीन से चार पेज तो ऐसे लिखना अच्छी अच्छी राइटिंग में, एंड बाद में आप मूव ऑन कर सकते हो। जानता हूँ भाई स्पीड काफ़ी तेज़ जल्दी जल्दी लिखनी पड़ती है तो राइटिंग ख़राब हो जाती है, लेकिन स्टार्टिंग के जो पेज होते हैं ना उनमें तीन से चार पेज में अच्छी राइटिंग लिखना, ऐसा ना हो एग्जामिनर आपकी कॉपी देख के ही घिन घिना जाए और फिर उसका मन भी ना करे कॉपी चेक करने का, आपको फिर ऐसी हवा में नंबर दे। एंड नेक्स्ट जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखनी है, कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ के नहीं आना है दोस्तों, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट है ना कि आप इसमें कोई क्वेश्चन छोड़ नहीं सकते।
आपको कुछ सवाल में नहीं आ रहा है, कोई भी क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा, तो आप क्या करें, उस क्वेश्चन से रिलेटेड इर्द गिर्द उसके आसपास ही कुछ ना कुछ लिख के आएँ, लेकिन खाली बिल्कुल भी मत छोड़ के आना। अगर आप कुछ ना कुछ लिख के आओगे, अगर तीन मार्क्स का भी क्वेश्चन है ना, तो भाई आपको कम से कम डेढ़ मार्क्स तो दे देगा अगर आपने अच्छा खासा अटैम्प्ट करा है। अगर आपको चैप्टर की समरी पता है, इन केस आपको क्वेश्चन एग्जैक्ट आंसर नहीं पता उसका, तो भाई समरी घुमा फिरा कर लिख दो उसका। अगर आपका चार मार्क्स का क्वेश्चन है, तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, तो भाई कुछ ना कुछ मार्क्स तो देगा। बेहतर है कुछ ना कुछ लिख के आओ ना लिखने से। तो, तो आपको टाइम मैनेजमेंट का बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि इंग्लिश का पेपर ही टाइम मैनेजमेंट पर डिपेंड है और राइटिंग स्किल पर डिपेंड है। तो आपको टाइम मैनेजमेंट जिस बच्चे ने इसमें कर लिया ना, वो भाई इंग्लिश के एग्जाम में फोड़ने वाला है। तो I hope आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। ऐसे हेल्पफुल कंटेंट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो see you in the next video, तब तक के लिए गुड बाय।